kalakand बनाने में कितना टाइम लगता है? अगर किसी हलवाई से पूछा जाए तो सबसे ज़्यादा टाइम लेने वाली mithai होती है kalakand, क्योंकि मावे को पका पका कर उसको दानेदार बनाया जाता है, तब जाकर कहीं मिलता है हमको kalakand. तो आज मैं उस इतनी आसान सी रेसिपी लेके आई हूँ kalakand बनाने की कि आप इसको बहुत ही जल्दी 10 से 15 मिनट में बनाकर रेडी कर लेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमने लिया है पैन में दो चम्मच घी, उसके बाद डाला है एक कप दूध और उसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। साथ ही हमने दो कप यहाँ पर डाला है मिल्क पाउडर। थोड़ा थोड़ा कर कर बैचेस में हमें मिल्क को, मिल्क पाउडर को मिलाना है ताकि इसमें कोई गुठलियाँ वगैरह ना रहें और धीमी आंच पर हमें इसको अब अच्छे से पका लेना है। जो भी गुठलियाँ वगैरह रहें तो उसे आप स्पैचुला से इस तरीके से दबा कर एक जैसा कर लें। और साथ ही अब हमने इसमें डाल दी है आधा कप शक्कर। मिल्क पाउडर में बहुत ज़्यादा मिठास होती है, इसलिए हमने यहाँ पे शुगर का यूज़ कम किया है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो यहाँ पर आप एक कप शक्कर यूज़ कर सकते हैं। सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और धीमी आंच पर हमें इसे बहुत अच्छे से पका लेना है। चूँकि हम जानते हैं कि जो kalakand होता है वो दानेदार होता है, तो इसको कर्डल करने के लिए, दूध को फाड़ने के लिए हम इसमें ऐड कर रहे हैं दो चम्मच नींबू का रस। इससे जो है हमारा जो kalakand है वो एकदम दानेदार बनेगा, बहुत ही बढ़िया सा टेक्सचर आएगा। तो यहाँ से दो से चार मिनट हमने इसको अच्छे से पका लिया है। तो कुछ देर बाद आप देखेंगे कि ये थोड़ा सा गाढ़ा होने लगेगा। इस तरीके से ये गाढ़ा हो हो जाएगा और इसे हमें अच्छे से पकाते रहना है और एकदम इसको गाढ़ा कर लेना है ताकि इसका जो बैटर है बहुत अच्छे से फॉर्म होने लगे। और आप देख सकते हैं इसमें हल्के हल्के दाने भी दिखने लगे हैं और जितने अच्छे से ये पकते जाएगा उतने ही इसमें दानेदार होता जाएगा। तो ये देखिए पैन को भी अब ये छोड़ने लगा है, ये बहुत अच्छे से कुक हो चुका है। 10 से 12 मिनट में ही ये mithai बनकर रेडी हो जाती है। तो इसे अब हमने निकाल लिया है घी लगी हुई ट्रे में। किसी भी मोल्ड में आप इसको निकाल कर फैला सकते हैं और इसे आप इस तरीके से फैला लीजिए और इसे हमें अब ठंडा होने के लिए रखना है। साथ ही हमने इसको डेकोरेट कर लिया था कुछ कटे हुए बादाम और सिल्वर वर्क से। आप अपने फेवरेट कोई भी ड्राई फ्रूट से इसको सजा सकते हैं ताकि इसका जो लुक है बहुत अच्छा आता है, एकदम मार्केट जैसी mithai बनकर यह रेडी होती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी mithai भी कट चुकी है और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, इसका लुक देख सकते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर आया है। और यहाँ पर मेरा जो कैमरा है वो अच्छे से फोकस नहीं कर रहा था, तब भी मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। आप देख सकते हैं कितनी दानेदार mithai बनकर तैयार हुई है और बहुत ही जल्दी 10 से 15 मिनट में ये mithai बनकर तैयार होती है। तो आपको घंटों इसमें समय बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं है। तो आप जब चाहें इसे बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कितनी बढ़िया mithai बनकर रेडी हुई है। I hope आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और मज़ेदार सी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।